Hello friends, welcome to civil GS academy. आज हम डिस्कस करेंगे national parks of India. ये हमारा नेशनल पार्क का सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में हमने नॉर्दर्न इंडिया के सभी नेशनल पार्क्स को डिस्कस किया था। अभी सेकंड वीडियो में हम पेनिनसुलर इंडिया के सभी नेशनल पार्क्स को डिस्कस करेंगे। अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं उसको। चलिए हम कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं पहले। Which river flows through Papikonda national park? Papikonda national park से कौन सी रिवर फ्लो करती है? Which national park has highest peak of South India? South India की हाईएस्ट पीक जो है वो किस नेशनल पार्क में है? Which national park has first butterfly butterfly park in India? कौन सा नेशनल पार्क है जहां की इंडिया का फर्स्ट बटरफ्लाई पार्क स्थापित किया गया? In which national park Asiatic lion reintroduction project started? Asiatic lion का री इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट किस नेशनल पार्क में स्टार्ट किया गया? And which national park has largest surviving population of cloud goats? Cloud goats की सबसे लार्जेस्ट सर्वाइविंग पॉपुलेशन किस नेशनल पार्क में है? अगर आपको इनका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, नहीं तो हम इस वीडियो में इन सबको डिस्कस करते हुए चलेंगे। ठीक है, फर्स्ट तेलंगाना से हम स्टार्ट करते हैं। तेलंगाना में तीन नेशनल पार्क हैं। पहला है आपका कासूनंद कासु ब्रह्मानंद रेड्डी नेशनल पार्क। ये नेशनल पार्क जो है आपका हैदराबाद में है, जुबली हिल्स पे। ठीक है, जुबली हिल्स थोड़ा हैदराबाद का पॉश एरिया है, वहीं पर ये national park Kasu Brahmanand Reddy national park. और इस नेशनल पार्क को jungle amidst the concrete jungle कहा जाता है। Jungle amidst the concrete jungle, ऐसा क्यों? कंक्रीट जंगल के अंदर जंगल कहा जाता है, ऐसा क्योंकि हैदराबाद जो शहर है वो पूरा बड़ी बड़ी इमारतों से बना हुआ है, तो उन्हीं के बीच में ये कासु ब्रह्मानंद रेड्डी नेशनल पार्क है। Okay, second is Mahavir Harina Vanasthali national park. Mahavir Harina Vanasthali national park ये भी आपका हैदराबाद में ही है। ठीक, third is Mrugavani national park. Mrugavani national park ये भी हैदराबाद में ही है। ठीक, तेलंगाना के तीन तीन नेशनल पार्क हो गए। अब इनको हम याद कैसे रखेंगे? सिंपल सी एक लाइन एक लाइन इसके लिए, उसको अपने अपने दिमाग में बैठा लीजिए, एक बार बोल लीजिए। कासू महावीर तेल में मुर्गा बना रहे हैं। कासू और महावीर दो दोस्त हैं, वो तेल में मुर्गा बना रहे हैं। कासू से कासू ब्रह्मानंद रेड्डी हो गया, महावीर से महावीर हरिणा वनस्थली हो गया, और मृगवनी को आप मुर्गा वनी बना कर देते हैं, तेल में मुर्गा बना रहे हैं, तेल से तेलंगाना। कासू महावीर तेल में मुर्गा बना रहे हैं। ओके, ये देखिए, ये आपका फिगर है मृगवनी, ये सॉरी महावीर हरिणा वनस्थली नेशनल पार्क के सामने ये इस तरह की पिक्चर बनी हुई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये महावीर स्वामी की मूर्ति बनी हुई है उस नेशनल पार्क के सामने ही। तो इससे थोड़ा आपको दिमाग में पिक्चर की बैठ जाएगी तो याद रहेगा कि ये कहाँ पे है। ये तेलंगाना में, हैदराबाद में।
ओके, तो Andhra Pradesh, Andhra Pradesh में भी तीस तीन नेशनल पार्क, ठीक, तेलंगाना में तीन थे और तीन आंध्र में भी हैं। <clears throat> Sorry, first is Papikonda national park, पहला है Papikonda national park and Godavari river flows through this national park. हमने क्वेश्चन पूछा था आपसे, गोदावरी रिवर किस नेशनल पार्क से फ्लो करती है, वो है आपका पापीकोंडा नेशनल पार्क। ठीक, it is important bird and biodiversity area, ये बर्ड और बायोडाइवर्सिटी एरिया है के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें जानवर जो पाए जाते हैं royal Bengal tiger, leopard, rusty spotted cat. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इसको आप ध्यान रखिएगा, ये जानवर यहाँ पाए जाते हैं। एक चीज़ ये इंपॉर्टेंट है upsc पॉइंट ऑफ व्यू से, when Polavaram irrigation project once completed will submerge part of national park. Polavaram जो सिंचाई परियोजना जो गोदावरी नदी बन रही है, अगर वो जब पूरी हो जाएगी तो पापीकोंडा नेशनल पार्क के एक हिस्से को डुबा देगी, सबमर्ज कर देगी। ठीक, तो दो फैक्ट इंपॉर्टेंट है, पापीकोंडा नेशनल पार्क आंध्र प्रदेश में है, गोदावरी रिवर के थ्रू फ्लो करती है, और ये पल, पल्लावरम इरिगेशन प्रोजेक्ट वहीं पे बन रहा है गोदावरी रिवर पे। Second national park is Rajiv Gandhi Rameshwaram national park. ठीक, third is Shri Venkateswara national park, Venkateshwara भगवान का मंदिर वहीं पे है आंध्र प्रदेश में, तो उसी के नाम पे Shri Venkateswara national park. It is part of Seshachalam hills biosphere reserve, जो शेषाचलम हिल बायोस्फीयर रिजर्व है उसका ये हिस्सा है वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क। ठीक, और यहाँ पे एक फेमस वाटरफॉल है आपका तालाकोना वाटरफॉल, बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल है तालाकोना वाटरफॉल। ये देखिए आप फिगर में देख सकते हैं यहाँ पे, ये आपका तालाकोना वाटरफॉल, देखिए तो बड़ा करके दिखाते हैं, this is Talakona waterfall. Okay, और यहाँ पर जो एक क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीशीज पाई जाती है वल्चर की, वो है ओरिएंटल वाइट बैक्ड वल्चर। कौन सी? Oriental white backed vulture. तो ये आंध्र प्रदेश के तीन नेशनल पार्क हो गए, Papikonda national park, Rajiv Gandhi Rameshwaram national park और श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क। अब इनको आप याद कैसे रखेंगे? सिंपल सी दो लाइनें हैं, उनको दो बार बोल लीजिए, याद हो जाएगा। लाइनें क्या है? श्री वेंकटेश्वर भगवान क्या करते हैं, जो भाई पापी लोग होंगे उनको सजा देंगे ही वो तो, लेकिन खुद सजा देने नहीं आएंगे, किसी और के माध्यम से सजा दिलवाएंगे वो। तो लाइन क्या है, लॉर्ड वेंकटेश्वर ने राजीव गांधी से कहा कि अंधों को परेशान करने वाले पापियों को कोड़े से मारो। जो अंधे लोग हैं उनको जो परेशान करते हैं वो पापी लोग हैं, तो उन पापियों को कोड़े से मारो। ठीक, तो ये आपका हो गया। लॉर्ड वेंकटेश्वर ने कहा किससे? राजीव गांधी से कहा। क्या कहा? कि अंधे लोगों को जो परेशान कर रहे हैं, अंधे से आंध्रा को जो परेशान करे उन पापियों को कोड़े से मारो। तो पापियों को कोड़े से मारो मतलब पापीकोंडा नेशनल पार्क। ओके, ये तीन नेशनल पार्क हो आंध्रा के। इसके बाद हम तमिलनाडु में देखते हैं। तमिलनाडु में हमारे ये पांच इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क, ठीक। पहला है Guindy national park. Guindy national park ये चेन्नई में है और इस नेशनल पार्क की खास बात ये है, ये जो है वहाँ का जो राजभवन है उसके जो सराउंडिंग एक्सटेंशन एरिया है वहीं पर ये बसाया गया है। राजभवन मीन्स जहाँ राज्यपाल रहते हैं चेन्नई में, ठीक है। तो उसी के बाहर का जो एक्सटेंशन एरिया है, राजभवन के बाहर का जो एक्सटेंशन एरिया है उसी में गुंडन गुंडी नेशनल पार्क है। ओके, तो इसको आप ध्यान रखिए कि राजभवन के आसपास का एरिया है कहाँ है, चेन्नई में। Then second is Gulf of Mannar marine national park. Gulf of Mannar marine national park, ये यहाँ पे देखिए, it is core of Gulf of Mannar biosphere reserve. जो Gulf of Mannar biosphere reserve है उसका ये कोर एरिया है। कौन सा? Gulf of Mannar marine national park. Okay, और यहाँ पे एक बड़ा फेमस एनिमल पाया जाता है जो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, एंड that is dugong. ठीक है, डुगोंग को अब हम बड़ा करके दिखा देते हैं। ये देखिए डुगोंग, इसको समुद्री गाय भी कहा जाता है और ये कई बार यूपीएससी में, यूपीपीसीएस में पूछा जा चुका है, in which national park dugong is found. तो डुगोंग कहाँ पाया जाता है? यह Gulf of Mannar marine national park में, ठीक। Third is Indira Gandhi Annamalai national park. Indira Gandhi Annamalai national park, इसको टॉप स्लिप भी कहा जाता है। हमने पिछले अपने नेशनल पार्क के वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा था, which national park is known as top slip, तो यही है Indira Gandhi Annamalai national park. It is also called top slip. इसको टॉप स्लिप क्यों कहा जाता है? इसका एक रीजन है, because in the past people practice the sliding timber logs down the hills from here. पहले ये जो आपका जंगल का एरिया था वहाँ पर लोग जब लकड़ियाँ काटते थे, बड़े बड़े लॉग्स काटते थे, लकड़ियाँ काटते थे, तो वो यहीं पे उसको धीरे से नीचे सरका देते थे कि जिससे वो नीचे ग्राउंड लेवल पे चला जाए। तो जहाँ से सरकाते थे उसी एरिया का नाम टॉप स्लिप पड़ गया और वहीं पर ये नेशनल पार्क है। टॉप स्लिप मतलब जहाँ जिस टॉप एरिया से लॉग स्लिप करते थे। So because of this fact it is known as top slip national park. और ये एक टाइगर रिजर्व भी है, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व। इसको अन्नामलाई टाइगर रिजर्व के नाम से भी जाना जाता है। जो यहाँ एनिमल जो फेमस पाए जाते हैं वो है Indian elephant, Nilgiri tahr and lion tailed macaque. ये दो एनिमल बहुत इंपॉर्टेंट, नीलगिरी ताहर और लॉन टेल्ड मकाक। ये आपके साउथ इंडिया के तीन चार नेशनल पार्क में ये एनिमल पाए जाते हैं। तो अभी एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता भी है तो अगर साउथ इंडिया कोई नेशनल पार्क है तो उसी में आप मारिएगा, नॉर्थ इंडिया में कहीं नहीं पाए जाते नीलगिरी ताहर और लॉन टेल्ड मकाक नहीं पाए जाते। Okay, now Mudumalai national park.
मुदुमलाई नेशनल पार्क, इसके अंदर आपकी एक रिवर फ्लो करती है, मोयर रिवर। इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से। Moyar river flows through Mudumalai national park, M for Mudumalai, M for Moyar river, and it is a tiger reserve. तो आपके दो टाइगर रिजर्व हो गए, Anamalai tiger reserve and Mudumalai tiger reserve. Fifth is Mukurthi national park. इसका मेन अट्रैक्शन जो है मुकुर्ती नेशनल पार्क का वो है Nilgiri tahr, and it is part of Nilgiri biosphere reserve, India first international biosphere reserve. जो मुकुर्ती नेशनल पार्क है ये आपका नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व जो कि इंडिया का पहला इंटरनेशनल बायोस्फीयर रिजर्व था। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा, which was the first international biosphere reserve of India, it is Nilgiri biosphere reserve, और उसी का हिस्सा है मुकुर्ती नेशनल पार्क। ठीक है, आप फिगर में यहाँ देख सकते हैं थोड़ा बड़ा करके, ये देखिए मैप है इसका तमिलनाडु का। ये आपका गुंडी नेशनल पार्क चेन्नई में हो गया, देन गल्फ ऑफ मन्नार यहाँ हो गया, ये आपका Mudumalai national park, then Mukurthi national park and then Anamalai national park, तीनों लाइन से हो गई ये आपके। ठीक, ये देखिए ये दो बड़े फेमस एनिमल जो वहाँ पाए जाते हैं, लॉन टेल मकाक हमने आपको बताया था अभी, एंड ये Nilgiri tahr in Mukurthi national park, Nilgiri tahr Mukurthi national park में पाया जाता है। ओके, केरला के नेशनल पार्क्स, केरला में हमारे टोटल छः नेशनल पार्क हैं। देखिए हम उनको एक एक करके डिस्कस करते हैं। First is Anamudi Shola national park. Okay, इसमें एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पंबर रिवर जो इस नेशनल पार्क के थ्रू फ्लो करती है। यूपीएससी के दिमाग में आ गया तो आपसे पूछ लेगा, ठीक है, यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। It provides wild life habitat connectivity between Mathikettan Shola national park, Eravikulam national park and Pampadum Shola national park. ये जो आपका अनामुदी शोला नेशनल पार्क है, ये तीन नेशनल पार्क के बीच में कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है, मतलब तीनों को जोड़ता है, एक तरह से लिंक करता है। वो तीनों नेशनल पार्क कौन कौन से हैं? Mathikettan Shola national park, Eravikulam national park and Pampadum Shola national park. Okay, second is देखिए Eravikulam national park, Pambar river flows through it, तो पंबर रिवर अनामुदी शोला से फ्लो करती है और इराविकुलम से भी फ्लो करती है। ठीक, and Nilgiri tahr also called cloud goat, largest surviving population of Nilgiri tahr is found in this national park. Largest surviving population Nilgiri tahr या क्लाउड गोट्स की इराविकुलम नेशनल पार्क में पाई जाती है। ये क्वेश्चन हमने आपसे पूछा था वीडियो के स्टार्टिंग में, तो उसका आंसर यही है, largest surviving population of Nilgiri tahr और cloud goats is found in Eravikulam national park. यहाँ एक एनिमल पाए, सॉरी प्लांट पाया जाता है स्ट्रॉबिलेंथिस कुंथियाना, स्ट्रॉबिलेंथिस कुंथियाना। इसके फ्लावर्स जो होते हैं ब्लू कलर के होते हैं, और इन्हीं ब्लू कलर के फ्लावर्स के नाम पे जो यहाँ नीलगिरी माउंटेन है उसका नाम नीलगिरी पड़ गया है। ओके, तो इन प्लांट्स को नीला कुरुंजी भी कहा जाता है तमिल में। और ये कहाँ ज़्यादातर पाए जाते हैं? आपके जो शोला फॉरेस्ट हैं वेस्टर्न घाट के केरला में, वहीं पे ये पाए जाते हैं।
स्ट्रोबिलेंथिस कुंथियाना। अच्छा, हम बार बार शोला शोला डिस्कस कर रहे हैं, व्हाट इज शोला? शोला क्या है? Shola are the local name of pattern of stunted tropical montana forest, okay, found in valley area, in rolling grassland, in higher mountain regions of South India, largely in Kerala. ये छोटे छोटे पेड़ों का जंगल होता है जनरली वेस्टर्न घाट के, जो केरला में जो वेस्टर्न घाट है उसके वैली एरिया फाउंड पाया जाता है। और होता क्या है, छोटे छोटे पेड़ों का एक जंगल होता है, उसके बाद कुछ ग्रासलैंड एरिया होता है, फिर छोटे छोटे पेड़ों का जंगल, फिर ग्रासलैंड एरिया। तो उसी ग्रासलैंड एरिया के बीच में छोटे छोटे पेड़ों का जंगल होता है, उसी को हम शोला कहते हैं। और ये आपके केरला के वेस्टर्न घाट एरिया में पाया जाता है। वेस्टर्न घाट माउंटेन जो केरला में है वहीं पे ये पाया जाता है वैली एरिया में। तो उसी के नाम पे ये शोला नेशनल पार्क पड़ गए हैं सब। जहाँ पे ये फॉरेस्ट पाया जाता है, अगर शोला फॉरेस्ट, तो उस नेशनल पार्क को उसी नाम से जाना जाता है। देखिए, तो ये था इराविकुलम नेशनल पार्क। और हमने एक आपसे क्वेश्चन पूछा था, highest peak of South India is found in which national park? इसका आंसर भी यहीं पे है, Anamudi. Anamudi highest peak of South India is inside this park. Eravikulam national park में दो फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, नीलगिरी ताहर और क्लाउड क्लाउड गोट्स की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन पाई जाती है। Second is Anamudi, highest peak of South India is inside this park, Eravikulam national park. Third national park देखते हैं, Mathikettan Shola national park. Mathikettan Shola national park importance as a an elephant strip. ये एक तरह से हाथियों का गलियारा है मूवमेंट करने का। Importance as an elephant strip, मतलब हाथी एक जंगल से दूसरे जंगल इसी के थ्रू जाती हैं, तो ये एज ए एलिफेंट स्ट्रिप के रूप में इंपॉर्टेंट है Mathikettan Shola national park. Fourth is Pampadum Shola national park. Pampadum Shola national park, ठीक। ये चार नेशनल पार्क आपको याद रहेंगे। शोला शोला अगर वर्ड आ गया तो सोचिए वो केरला में है। शोला नेशनल पार्क जितने भी वो केरला में है। Okay, then Periyar national park. Periyar तो फेमस नाम है, आपको पता ही है, पेरियार जी के नाम पे पड़ा है ये, तो पेरियार नेशनल पार्क। और इसमें से पेरियार रिवर फ्लो करती है और पंबा रिवर फ्लो करती है इस नेशनल पार्क के थ्रू। इन दोनों को याद रखिएगा, ये क्वेश्चन यूपीएससी में पूछा जा चुका है, ठीक है। पेरियार नेशनल पार्क के थ्रू पेरियार रिवर फ्लो करती है और पंबा रिवर फ्लो करती है। It is notable as an elephant reserve and tiger reserve. ये एलिफेंट रिजर्व भी और टाइगर रिजर्व भी है, लेकिन कभी अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो इसको एलिफेंट रिजर्व के रूप में जाना अच्छी तरह से जाना जाता है, ठीक है। मेनली इसको एलिफेंट रिजर्व के रूप में ही जाना जाता है पेरियार नेशनल पार्क को। Okay, then Silent Valley national park. Silent Valley national park Kerala में है। ओके, और यहाँ पर एक बड़ी फेमस रिवर है साइलेंट वैली के थ्रू, वो है आपका कुंथीपुझा रिवर। ये कुंथीपुझा रिवर याद रखिएगा साइलेंट वैली नेशनल पार्क के थ्रू फ्लो करती है Kunthipuzha river. And part of Western Ghat world heritage site recognise by USA. ये जो आपका Periyar sorry Silent Valley national park है, ये वेस्टर्न घाट का वो एरिया जो कि यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में उसका हिस्सा है, ठीक है। It is a part of Western Ghat world heritage site recognise by UNESCO.
और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है साइलेंट वैली नेशनल पार्क के रूप में, Silent Valley is home to some of the India's largest illegal plantation of cannabis. Cannabis जो कि एक तरह ऑल्सो नोन एज मैरिजुआना, जो एक तरह का इलीगल ड्रग होता है, उसकी यहाँ पर इलीगल प्लांटेशन बहुत ज़्यादा पाई जाती है साइलेंट वैली नेशनल पार्क में, उसको हम कैनाबिस भी कहते हैं, ठीक है। इसको फैक्ट, फैक्ट को ध्यान रखिएगा, कभी यूपीएससी आपसे पूछ ही ले, ठीक है। यहाँ हम देखते हैं आगे शोला नेशनल पार्क, जो हमने जस्ट अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था, शोला नेशनल पार्क, शोला, तो ये होते हैं Shola. Shola is the southern Western Ghat, these are tropical and sub tropical forest. ये देखिए यहाँ आपको बीच में छोटे जंगल दिख रहे होंगे, फिर यहाँ पर ग्रासलैंड दिख रहा होगा, फिर ये छोटे बीच में जंगल दिख रहे हैं यहाँ पे, देन ग्रासलैंड। तो यही छोटे जंगलों को, जो छोटे जंगल दिख रहे हैं ग्रासलैंड के बीच में, इनको हम शोला कहते हैं, और यानी वैली एरिया में पाए जाते हैं वहाँ पे केरला के। Okay, now come to Karnataka. Karnataka में हमारे पांच national park. First national park is Anshi national park, also known as Kali tiger reserve. Anshi national park को काली टाइगर रिजर्व के नाम से भी जाना जाता है, और काली रिवर इसी के थ्रू फ्लो करती है, उसी के नाम पे इस नेशनल पार्क का नाम आ, काली टाइगर रिजर्व भी पड़ गया है, ठीक है। Kali river flows through it. Animals found in this are Bengal tiger, black panthers and Indian elephants. Black panther ये देखिए काला सा बिल्कुल है, बिल्कुल खतरनाक लगता है देखने में, ब्लैक पैंथर। ये आपका आंशी नेशनल पार्क, ये काली टाइगर रिजर्व में पाया जाता है black panther. Second national park is Bandipur national park, बहुत फेमस है, शायद ही ऐसा कोई एग्जाम हो जिसमें ये क्वेश्चन ना पूछा गया हो, बांदी नेशनल पार्क। तो बांदीपुर नेशनल पार्क कहाँ पे? कर्नाटक में है। It is a tiger reserve and animals found in this are this tiger reserve are Bengal tiger, grey langur, Indian giant squirrel and gaur. Indian giant squirrel बहुत बड़े बड़े आकार की गिलहरी होती है। And important fact from UPSC point of view, UPSC point of view से सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ क्या, कबिनी एंड मोयर रिवर, ये दोनों इसी नेशनल पार्क के थ्रू फ्लो करती हैं, Kabini and Moyar river. Third national park is Bannerghatta national park. Bannerghatta national park her exam में पूछा जा चुका है, इसको बड़ा कॉमन क्वेश्चन हो चुका है। Tiger, sloth bear and mouse deer are found in this national park. And important fact from examination point of view is it has a butterfly park, first butterfly park in India. Bannerghatta national park में आपका एक बटरफ्लाई पार्क है जो इंडिया का पहला बटरफ्लाई पार्क है, ठीक है। ये क्वेश्चन हमने, हमने आपसे पूछा था वीडियो के स्टार्टिंग में कि in which national park first butterfly butterfly park of India established. So Bannerghatta national park में इंडिया का पहला बटरफ्लाई पार्क स्थापित किया गया, ठीक है। चौथा नेशनल पार्क है कुद्रेमुख नेशनल पार्क। कुद्रेमुख आपका एक तरह माइनिंग एरिया है, आयरन ओर का इंपॉर्टेंट माइनिंग एरिया है कर्नाटक में, वहीं पर ये Kudremukh national park. And fifth is Nagarhole Rajiv Gandhi national park. Nagarhole Rajiv Gandhi national park, Rajiv Gandhi के नाम पे तीसरा तीसरा नेशनल पार्क हम पढ़ रहे हैं। एक हमने आसाम में पढ़ा था, दूसरा जस्ट हमने अभी कहाँ पढ़ा था, आंध्रा में पड़ा था और तीसरा कर्नाटक में। ठीक, तो नागरहोल राजीव गांधी नेशनल पार्क, ये पांच नेशनल पार्क हो गए कर्नाटक में। इनको हम मैप में थोड़ा सा देख लेते हैं इलेबोरेट करके, हमको यहाँ तक क्लियर हो जाएगा, याद रखने में आसानी होगी। ये देखिए Kali tiger reserve, Kali river flow करती है इसके थ्रू। कुद्रेमुख नेशनल पार्क, यहाँ पर आपका आयरन ओर का माइनिंग होता है। बनेरघट्टा नेशनल पार्क, ये आपका यहाँ पे। नागरहोल नेशनल पार्क, ये रहा आपका नागरहोल नेशनल पार्क। ठीक है, अब इनको आप याद कैसे रखेंगे? याद करने बड़ी सिंपल सी एक लाइन है। ठीक है, एक बार बोलिए, एक बार मन में सोचिए, याद हो जाएगी। अभी देखिए लॉकडाउन का टाइम चल रहा था कोरोना पीरियड में, तो उस टाइम अक्सर लोग अपने घरों में थे और आपने देखा होगा कि लोग घरों में हैं और जानवर बाहर सड़कों पे घूम रहे थे जंगल से निकल के। तो उसी पर हमारी लाइन बनी है कि नगर में आंशिक बंदी थी और बानर कूद के नाटक कर रहे थे। ठीक, नगर में आंशिक बंदी थी, तो नगर से हो गया आपका नागरहोल, आंशिक से आंशिक नेशनल पार्क, आंशिक नेशनल पार्क, और बंदी थी बांदीपुर नेशनल पार्क, और बानर मतलब बंदर, बंदर कूद के नाटक कर रहे थे, कर्नाटक से हमने नाटक ले लिया। तो नगर में आंशिक बंदी थी और बानर कूद के नाटक कर रहे थे, ये हमारी हो गई ट्रिक। ठीक, देन महाराष्ट्र, अब महाराष्ट्र में पहुंचते हैं। महाराष्ट्र का पहला national park Chandoli national park. ठीक है, और इसका इंपॉर्टेंस क्या है? Southern part of Sahyadri tiger reserve, part of Western Ghat, UNESCO world heritage site. ये सह्याद्री टाइगर रिजर्व का दक्षिणी हिस्सा है चंदौली नेशनल पार्क। ठीक है, उसी <clears throat> सॉरी सह्याद्री टाइगर रिजर्व के दक्षिणी हिस्से को ही चंदौली नेशनल पार्क कहा जाता है और ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है वेस्टर्न घाट की, उसका हिस्सा है। Second national park is Gugamal national park. Okay, Gugamal national park part of Melghat tiger reserve, Melghat tiger reserve का हिस्सा है ये। तीसरा हमारा है नवेगांव नेशनल पार्क। चौथा Pench Jawaharlal Nehru national park. Pench Jawaharlal, Pench जो आपका नेशनल पार्क है ये दो स्टेट के बीच में आता है, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में इसको पेंच जवाहरलाल नेहरू नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है। And Pench river flows through it, इसके थ्रू पेंच रिवर इसके थ्रू फ्लो करती है। पांचवा हमारा है Sanjay Gandhi Borivali national park. Sanjay Gandhi Borivali national park. Gandhigiri कौन करता था? आपको संजय दत्त की पिक्चर याद ही होगी गांधीगिरी वाली, तो उससे याद रखिएगा संजय गांधी। अब बोरीवली, बोरीवली आपको मुंबई में ही है, तो आपको याद रहेगा ये नेशनल पार्क महाराष्ट्र का ही है। छठवां आपका है Tadoba national park. Tadoba national park Maharashtra का सबसे पुराना और सबसे बड़ा नेशनल पार्क है तदोबा नेशनल पार्क। और यहाँ पर तदोबा नेशनल पार्क में सांबर पाए जाते हैं, ये देख लीजिएगा, बहुत फेमस है उसके लिए ये।
ठीक है, और फिगर में आप उनको देख लीजिए, इनका location मैप में। ये देखिए आपका ये है पेंच जवाहरलाल नेहरू नेशनल पार्क, ये वाला, ये गुंगामल नेशनल पार्क हो गया, ये नवे गांव, ठीक, और ये मुंबई में संजय गांधी बोरीवली नेशनल पार्क, और ये चंदौली, चंदौली आपका ये कोल माइनिंग एरिया भी है। ठीक है, अब इनको आप याद कैसे रखेंगे? याद करने के लिए सिंपल सा तरीका है इसके लिए। टेक्निक क्या है? नया चांद गूंगा बनके संजय की गांधीगिरी को ताड़ रहा था। नया चांद से क्या हो गया? नया से नवे गांव, नवे गांव का मतलब होता है नया गांव, ठीक है, तो नया, नवे से नया चांद, चंदौली, चंदौली से हमने चांद ले लिया। नया चांद गूंगा बनके क्या कर रहा था? संजय गांधी की, संजय दत्त की गांधीगिरी को ताड़ रहा था। नया चांद गूंगा बनके संजय दत्त की गांधीगिरी को ताड़ रहा था, ठीक। ताड़ से तदोबा नेशनल पार्क, और संजय गांधी, संजय की गांधीगिरी को ताड़ रहा था तो उससे संजय गांधी आपका हो गया, ठीक। ये हमारी सिंपल सी टेक्निक, नया चांद गूंगा बनके संजय दत्त की गांधीगिरी को ताड़ रहा था, ठीक। ये हो गई सिंपल टेक्निक। महाराष्ट्र के बाद हम पहुंचते हैं गोवा। गोवा में सिर्फ एक ही नेशनल पार्क है, मोलम नेशनल पार्क, ओके। और इस नेशनल पार्क में एक बहुत फेमस वाटर, वाटरफॉल इंडिया का, दूध सागर वाटरफॉल, ओके। दूसरा एक और नेशनल पार्क, सॉरी यहाँ पर वाटरफॉल है, वो है आपका तामदी फॉल, दूध सागर फॉल। इसको हम थोड़ा सा बड़ा करके देख लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा दूध सागर फॉल, ये देखिए कितना खूबसूरत वाटरफॉल है। और ये देखिए भारतीय रेलवे भी अपना झंडा लहरा रही है यहाँ पे, यहाँ पे एक रेलवे लाइन भी है इसके सामने, ठीक। ये गोवा का एक नेशनल पार्क हो गया, मोलम नेशनल पार्क। हम पहुँचते हैं मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में इस टाइम सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क है इंडिया के, टोटल दस नेशनल पार्क हैं मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश का पहला national park Bandhavgarh national park, बहुत फेमस है। शायद ही ऐसा कोई एग्जाम है जिसमें ये क्वेश्चन न पूछा गया हो बांधवगढ़ नेशनल पार्क के ऊपर। और ये टाइगर रिजर्व भी है, ये हो गया Bandhavgarh national park. Second national park is Mandla plant fossil national park, ठीक। ये जो आपका नेशनल पार्क है Mandla plant fossil national park, ये हरे भरे पेड़ों का नेशनल पार्क नहीं है, ये मेनली फॉसल्स के लिए नेशनल पार्क है। फॉसल्स मीन्स जो पेड़ पौधे हजारों लाखों साल पहले चट्टानों के बीच में अब मिट्टी में दबते चले गए, उनका जो यहाँ प्रिंट पाया गया, उसी पूरे एरिया को एक नेशनल पार्क बना दिया गया है, ठीक है। It has plant in fossil form, it has plant in fossil form that existed in India anywhere between forty millions to one fifty millions ago. जो करीब 40 मिलियन से 150 मिलियन साल पहले जो प्लांट यहाँ पर पत्थरों में या मिट्टी में दब गए, उन्हीं का जो फॉसल्स है उसी पूरे एरिया को आपका Mandla plant fossil national park के रूप में स्थापित किया गया।
ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। ये आपको तीसरा है Indira Priyadarshini Pench national park. Pench national park दो स्टेट में आता है, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में। महाराष्ट्र में इसको हम जवाहरलाल नेहरू के नाम से जानते हैं और मध्य प्रदेश में उनकी बेटी इंदिरा गांधी के नाम पे जानते हैं, Indira Priyadarshini Pench national park. It is also a tiger reserve and Pench river flows through it. Tiger reserve भी है ये। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, रुडयार्ड किपलिंग की एक बुक थी जंगल बुक। मोगली कैरेक्टर आपको याद होगा अगर आपने बचपन में देखा होगा तो। ये रुडयार्ड किपलिंग की बुक थी जंगल बुक, उसी पे बेस्ड थी। और ये जो जंगल बुक थी वो इसी नेशनल पार्क के ऊपर बेस्ड है, पेंच नेशनल पार्क के ऊपर। It is based on the this national park, Rudyard Kipling की जो जंगल बुक थी। Okay, then fourth is Kanha national park. Kanha national park tiger reserve भी है और वेल नोन फॉर बारहसिंघा और स्वैम्प डियर। ये बारहसिंघा और या स्वैम्प डियर जिसको कहते हैं उसके लिए बहुत फेमस है आपका कान्हा नेशनल पार्क। ठीक, तो कभी एग्जाम में अगर पूछा जाए which national park is famous for barasingha और swamp deer, it is Kanha national park. ये देखिए आपका ये रहा बारहसिंघा, ये देखिए फिगर में यहाँ पे। ठीक, पांचवा आपका है Madhav national park. Madhav national park, इसका जो नाम रखा गया वो माधव राव सिंधिया के नाम पर रखा गया है। माधव राव सिंधिया जो कि मतलब आपके ग्वालियर के महाराज हुआ करते थे, उन्हीं के नाम पे national park Madhav national park. तो ये माधव आपको नाम याद ही रहेगा क्योंकि माधव राव सिंधिया मध्य प्रदेश के ही थे। ठीक है, तो ये पांचों नेशनल पार्क आपको ध्यान रखने में कोई दिक्कत नहीं होगी। बांधवगढ़ फेमस नेशनल पार्क है, मांडला फॉसल नेशनल पार्क, फॉसल का एक, एक ही मात्र नेशनल पार्क है वो मध्य प्रदेश में। इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी पेंच नेशनल पार्क, ये तो है क्लियर आपको। Kanha national park famous national park है और माधव नेशनल पार्क ये माधवराव सिंधिया के नाम पे। उसके बाद आते हैं हम छठवां है Panna national park. Panna national park it is a biosphere reserve and a tiger reserve of India. ये बायोस्फीयर रिजर्व भी है और टाइगर रिजर्व भी है इंडिया का। पन्ना नेशनल पार्क, पन्ना किस लिए फेमस है? फेमस है हीरो के लिए, डायमंड्स के लिए फेमस है, डायमंड माइंस है पन्ना में। सातवां हमारा है संजय नेशनल पार्क। ठीक, संजय नेशनल पार्क छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश दोनों में शेयर होता है। ठीक है, एंड आठवां नेशनल पार्क है Satpura national park. Satpura national park ये सतपुड़ा की पहाड़ियों पर बनाया गया है। सतपुड़ा माउंटेन्स जो आपकी हैं मध्य प्रदेश में, वहीं पे है सतपुड़ा नेशनल पार्क, और उसी के नाम पे इसका नाम भी पड़ गया है। It is a tiger reserve named after Satpura hills and rich in biodiversity. Biodiversity से रिच है बिल्कुल ये, ये जंगल बहुत ही घने हैं सतपुड़ा के जंगल। नौवां नेशनल पार्क है वन विहार नेशनल पार्क। ठीक, वन विहार नेशनल पार्क। अब इतने सारे नेशनल पार्क अगर हो गए मध्य प्रदेश में तो सब वन तो यहीं पे हो गए। ठीक है, तो वन विहार नेशनल पार्क उसे ऐसे याद रखिएगा कि मैक्सिमम नेशनल पार्क कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में। तो मैक्सिमम नेशनल पार्क है तो मैक्सिमम वन वहीं पे हो गए। ठीक, और वन है तो वन विहार होगा, तो one Vihar national park Madhya Pradesh में। दसवां नेशनल पार्क, ये नया नेशनल पार्क है Kuno national park. Kuno national park just हमने आपके वीडियो से के स्टार्टिंग में क्वेश्चन पूछा था, in which national park Asiatic lion reintroduction project started, तो वो है आपका कूनो नेशनल पार्क, जहां पर एशियाटिक लायन का री इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट, मतलब गिर से लाके, गिर जो नेशनल फॉरेस्ट आपका है गुजरात में, वहां से एशियाटिक लायन को लाके यहाँ बसाया गया कूनो नेशनल पार्क में।
ये है आपका एशियाटिक लायन। ठीक, अब हम देखेंगे गुजरात के नेशनल पार्क्स। गुजरात में टोटल चार नेशनल पार्क्स हैं। First is Vansda national park, second black buck Velavadar national park, ठीक है, इसका नाम ब्लैक बक के नाम पर पड़ा हुआ है, देखिए ये है आपका black buck. Third is Gir national park, famous national park है, आप सबको पता है इसके बारे में, एशियाटिक लायन के लिए फेमस है ये। और एशियाटिक लायन का साइंटिफिक नेम जो है पैंथेरा लियो लियो, ओके। और गिर नेशनल पार्क में कुछ रिवर्स हैं, उनका एक बार देख लीजिए, Hiran, then Shetrunji, Datardi, Sheen Godda and Machhundri river. ये पांच छः रिवर हैं वहाँ पे गिर नेशनल पार्क में। हो सकता है कभी यूपीएससी के मूड में आ जाए कि आपको रिवर दे दे, पूछ ये किस नेशनल पार्क में बहती है, ये किससे रिलेटेड है, it is related to Gir national park. Fourth is marine gulf of Kutch national park, marine gulf of Kutch national park ये भी आपका गुजरात में है। अब इनको हम जरा फिगर में एक बार देख लेते हैं। ये देखिए आपकी एशियाटिक लायन की फैमिली है पूरी, full family from Gir national park. उसके बाद आपका ये है, मैप location देखते हैं, this is Vansda national park, ये आपका गिर नेशनल पार्क, ये आपका black buck national park and this is marine gulf of Kutch national park. Gujarat के बाद हम चलते हैं अंडमान निकोबार। अंडमान निकोबार में टोटल नौ नेशनल पार्क्स हैं, nine national parks are there in Andaman and Nicobar. First is Campbell Bay national park, Campbell Bay national park in Andaman and Nicobar, located on the island Great Nicobar, part of Great Nicobar biosphere reserve. ये biosphere Great Nicobar biosphere reserve जो है उसका हिस्सा है ये आपका कैम्बेल बे नेशनल पार्क। जितने भी बे वाले नेशनल पार्क पड़ेंगे वो आपके अंडमान एंड निकोबार में, बे वाले नेशनल पार्क और कहीं भी नहीं है, ये सब बे ऑफ बंगाल के अंदर है। तो बे ऑफ बंगाल के अंदर जो नेशनल पार्क है उनके नाम के साथ बे जुड़ा हुआ है, बहुतों के साथ, सबके साथ नहीं, काफ़ी के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। हमारा सेकंड जो नेशनल पार्क है वो है Galathea Bay national park, located in Great Nicobar island. Great Nicobar ये आपका जो है ये कैम्बेल बे नेशनल पार्क, वहाँ पर ये निकोबार पिजन पाया जाता है। देखिए कितना खूबसूरत है Nicobar pigeon, see this is Nicobar pigeon found at Campbell Bay national park. Third है आपका Mahatma Gandhi marine Vanuatu national park. इससे पहले हम दो मेराइन नेशनल पार्क डिस्कस कर चुके हैं। पहला आपका तमिलनाडु में गल्फ ऑफ मन्नार, दूसरा गल्फ ऑफ कच्छ और तीसरा है ये Mahatma Gandhi marine Vanuatu national park in Andaman Nicobar. Most of the coral reefs in the park are fringing reefs. ये कोरल रीफ्स के लिए फेमस है Mahatma Gandhi marine national park. Okay, Fourth is Middle Button Island National Park, it is part of Rani Jhansi Marine National Park. Middle Button Island ये आपका अंडमान निकोबार में है। अंडमान निकोबार में बटन करके तीन आइलैंड हैं। आप पूरे अंडमान निकोबार आइलैंड को देखेंगे तो बटन शेप में है पूरा। आपको जो लगता है कि जैसे शर्ट के अंदर एक बटन लगे हुए हैं, या बे ऑफ बंगाल के अंदर आप बटन शेप में दिखेंगे बिल्कुल। तो बटन वाले जितने भी आपके नेशनल पार्क हैं, Middle Button, North Button, South Button, ये तीन नेशनल पार्क आपके अंडमान निकोबार में हैं। और Middle Button Island is part of Rani Jhansi Marine National Park. Okay, fifth one is Mount Harriet National Park. Important bird area as attributed by the Bird Life International. Park is also a butterfly hotspot. ये आपका जो माउंट हैरियट नेशनल पार्क है ये इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया है। इसको डिक्लेयर किया गया किसके द्वारा? बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा। और ये जो पार्क है ये बटरफ्लाई हॉटस्पॉट भी है, बटरफ्लाई के लिए फेमस है काफ़ी है, इसलिए तो अगर वहाँ ये इन स्पीशीज़ को कुछ डेंजर्ड हो गई हैं तो इसलिए उसको हॉटस्पॉट डिक्लेयर कर दिया गया है, Mount Harriet National Park. Okay, sixth is North Button Island National Park, then seventh is South Button Island National Park. ठीक है, तीन बटन हो गए, Middle Button, North Button and South Button Island National Park. आठवां है हमारा रानी झांसी मराइन नेशनल पार्क। ये हमारा चौथा मराइन नेशनल पार्क है जिसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक है, अंडमान निकोबार में दूसरा मराइन नेशनल पार्क, पहला था महात्मा गांधी और दूसरा है रानी झांसी मराइन नेशनल पार्क। रानी झांसी आप कैसे याद रखेंगे? देखिए, जब सुभाष चंद्र बोस जब आज़ाद हिंद फौज को लेकर इंडिया आ रहे थे तो उन्होंने रानी झांसी रेजिमेंट की स्थापना की थी। ठीक है, और उन्होंने अंडमान निकोबार की तरफ से ही जीतना शुरू किया था इंडिया को, तो उसी के नाम पे याद रखिए रानी झांसी मराइन नेशनल पार्क कहाँ पे? अंडमान निकोबार में। Okay, then Saddle Peak National Park. Saddle Peak जो है ये highest peak of Andaman Nicobar की आर्किपेलागो की है। जो अंडमान निकोबार आइलैंड है इसकी सबसे हाईएस्ट पीक है सैडल पीक, और उसी के नाम पे है Saddle Peak National Park. Okay, तो आपको अंडमान निकोबार के सभी जो नेशनल पार्क है वो लगभग आपको याद ही हो गए होंगे। एक बार फिर से हम देख लेते हैं, Campbell Bay National Park, Galathea Bay National Park, then Mahatma Gandhi Marine National Park, Middle Button, North Button, South Button. Okay, then Mount Harriet National Park, उसके बाद आपका Rani Jhansi Marine National Park and Saddle Peak National Park, ये नौ नेशनल पार्क हो गए। So this completes your video. और इन दोनों वीडियो को देखने के बाद आपका नेशनल पार्क से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में गलत नहीं होगा। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें and subscribe the channel so you don't miss the upcoming important videos. आने वाले वीडियो आपसे मिस ना हो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू, जय हिंद।